सुदानपूर नगर पृषिद के यो दोरा जन समस्या ना सुनने की चर्चा पर यो किशोरी लाल ठाकुर ने सिरे से नका रहा है एचुडे के सुदानपूर समवादाता राजन महता के साथ विशेश बातचीत के दुरान यो किशोरी लाल ठाकुर ने कहा कि शिमला में विभागी बैठक के दुरान वे एक दिन के लिए किसी का भी फोन नहीं उठा पा रहे थे लेकिन अधिकतर समय बे लोगों की समस्याओं को हल करने के लिए हमेशा तत पर रहते हैं सर जो आज समचार पत्रों में एक न्यूस परकाशन हुई है जिसमें आपके ऊपर ये बताया गया है कि आप लोगों की जन समस्याओं को लेकर आप अपना जो फोन है दूरवास नमबर नहीं उठाते हैं क्या कारण है सर आपका कि देखो इसके बारे में आपको बताना चाहूंगा कि पिछले कल दिनाथ 21-217 को हमारी शिमला में निदेशक शहरी विकास बुबहा के साथ मीटिंग थी और हमने उस मीटिंग में बैठा हुआ तो हमारे जो मुबाइल फोन है वो साइलेंट मोल में थे और जब मीटिंग म बैठे हैं तो उस टैम किसी का अबसा फोन नहीं उठावाते हैं अगर किसी पत्तरकार को या किसी लोकर उस्थानी निवासी को कोई कारले के प्रति कोई उनका शिकायत है या कोई काम है तो वो हमारे ऑफिस के लेंड लाइन नंबर दूबतर 190 पर टेलेफोन कर सकते हैं और हम उनकी समस्य का निवारन करेंगे और जो विसमस्य हुए उसको बड़े ध्यान को बड़के सुनेंगे पर जिस तरह यह कुछ एक पत्तरकार जो चोड़ी सीनियोर्टों को कि मोवाइल नहीं उठाते हैं मोवाइल जो है कभी हम मेटिंग में होते हैं कभी अपने व्यक्तिकत इसमें उत्ते हैं बीजिए तो कभी सुचाव होता है तो लेंड लाइन पर करें अगरिसर्क परकार की वो नीड लगागर मेरे इसमें पब्लि परकार की वो नीड़ी करता है